वेडियो को आगे हम एक वार इंटरस्टिंग और यूनीग वीडियो के साथ आज हम सुनेंगे ETI Eloquence TTS के Alternative TTS को जी हां दूस्तो हम लोगों ने finally select कर लिया है कि ETI Eloquence TTS के Alternative TTS में हम किस TTS को यूज करने वाले हैं तो क्या आप भी हमारे साथ ETI Eloquence के Alternative TTS को यूज करना चाहते हो तो भई यूज करना चाहते हो तो उससे पहले आपको सुनना पड़ेगा ETI Eloquence का Alternative TTS कौन सा है और उसके लिए आपको वीडियो में end तक बने रहना होगा क्योंकि Alternative Voice आपको वीडियो के end में सुनने के लिए मिलेगा लेकिन उससे पहले आपको कुछ voices हमने सुनाया है पाच्छे जो आप भी अपने हिसाब से सेलेक्ट कर सकते हो और फिर फाइनल end में हमने एक voice आपको सुनाया है तो अब ये voice आपको कहां मिलेंगे तो ये voice आपको मिलेंगे Ecapella TTS Voices में और Ecapella TTS Voices आपको कहां मिलेगा ये आपको मिलेगा और इसका लास्ट अपडेट है December मन्त का रेगलो इसमें अपडेट भी आते रहते है तो आप लोग ज़रूर वीडियो में इस voice इन voices को सुनिये और वीडियो के end में final voice को भी सुनिये आपको मज़ा आ जाएगा क्योंकि आपको तो पता ही है कि कुछ अच्छा ही करने की कोशिश करते है हम हमेशा से तो ये भी हमारी एक छोटी सी कोशिश है और जो लोग Acapella TTS के बारे में सब कुछ जानते हैं सारे voices जानते हैं वो लोग वीडियो को skip करते हैं जो लोग नहीं जानते हैं जो लोग चाहते है Acapella Voices में सबसे अच्छा voice कौन सा है जो आप Eloquence के Alternative में यूज कर सकते हो वो वीडियो में आगे बने रहें चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ नोटिफिकिशन बेल आइकन को भी आन कर लेना और हाँ ये वीडियो सभी के साथ शेर जरू करना क्योंकि काफी इंटरस्टिंग वीडियो है और Eloquence का Alternative सब लोग ढून रहे हैं तो वीडियो जरूर सब के साथ शेर करना ताकि Eloquence का Alternative लोग टाउनलोड कर पाए और वीडियो को लाइक जरू करना आज के इसने एपिसोड को अरे गयन याप जाईए अरे वोईसे सुनना नहीं आपको जाईए भई जाईए तो दोस्ति चलिए चलते है एका पहला TTS में और देख लेते हैं कौन-कौन से वोईसे आप Eloquence के Alternative में यूज कर सकते हो और हम लोगों ने कौन-कौन से वोईसे जो सेलेट किया है और वीडियो के end में एक वोईस जो final है हम लोग यूज करने वाले है Eloquence के Alternative में तो वो भी आपको अच्छे से सुनने के लिए मिलेगा एक टेक्स हम लोगों ने बनाया और उस टेक्स को रीड कर भाया है उस TTS से तो आप वीडियो के end टक्स जरे बने रहना ताकि end में ही आपको पता चलेगा कि final TTS कौन सा है स्टार्टिंग में हम आपको कुछ TTS के voices यहां पर सुनाएंगे जो हमें काफी अच्छे लगे तो तो तलते है एका पहला में अब यह जो एका पहला TTS है इसमें काफी साथ है आपको जो हम वैसे सुना रहे है उसके अलावा भी अगर आपको को वैसे पसंद आते हैं तो वह आप कर सकते हैं से ठीक है पर्चेस करना पड़ेगा आपको हर एक वैस अभी इसके जो है अब हम लोगों ने कुछ दो तीन वैसे इसमें सिलेक्ट किया है जो हमें अच्छे लगे तो हम आपको सुनाएंगे और फाइनली हम आपको एक वैस सुनाएंगे वीडियो के एंड में जो अच्छा है तो यह ट्रेसी का वोइस है इसको हम लोग सुनेंगे पहले फीमेल इं इसको प्ले करके देखते हैं काफी अच्छा वोइस है तो यह वोइस काफी अच्छा लगा और इसको जो आप वड़े हैं यूज कर सकते हो अब कोई भी वोइस हो अगर आपने अपर प्ले कर लिया अगर आपको पसंद आ रहा है तो यहां से अप डिरेक लिसको ऑपका बॉनी प्रेसी से कपते पार को अच्छा थी हर आपको राइट व लेफ्ट करना है करें ख्लीक करते से रर्ण वास से शिम रुपे की यह वाइस है यह हमारे यूपी अल्री आपर सेट है तो यहाँ पर हमें यह option मिला है आपका जो भी payment method होगा वह आपको दीखेगा ठीक है यहां से आप payment method change भी कर सकते हो लिदिम कोड भी कर सकते हो या फिर debit card भी डालके आप इसको अब हम लोग दूसरे वोइस देख लेते हैं अब हम आगे और भी कुछ वाइस सुनेंगे हाला कि इसमें सेटिंग भी है लेकिन मैं आज सिर्फ आपको voices ही सुनाने वाला setting कभी और explain करेंगे आप comment box में जरूर comment लिखेगा कि आपने voices purchase कर लिए इसकी सेटिंग भी बता दो तो हम इसकी सेटिंग वाला वीडियो भी लेकर आएंगे तो वैसे लेकर आने ही वाले है लेकिन फिर भी आपके comment का इंतजार रहता है में तो आप comment ज़रूर कीजेगा बूसरा voice सुन लेते हैं adults dial Hi I'm the American English speech synthesis voice from acapella Black Ray Grain तो इसका वोल्स में हमें काई बेहां बहते हैं बहुत global फैटर वोस है तो मैं आञे वीडियो के अधो dough में पर वाएल कर आंड 알고 ऑर विडिक्ष्प्र दंडहे ऐसमाट और वाइस हम आपको सुनाते हैं यह विल वाइस है इंग्लिश यूएस का तो यह भी हम आपको सुनाते हैं यह वाइस हमें काफी अच्छा लगा जिसे हम लोग यूज कर सकते हैं और ऐसा नहीं है कि यह सिर्फ यहां पर इतने अच्छे से पढ़ रहा है यह अच्छे से पढ़ता है हम लोगों ने इसके रिव्यूज भी देखे हैं ओनलें टेक्स रीड करवा के तो यह काफी अच्छे से रीड करता है तो और हम लोग अब यूटे के वोईस देखेंगे अच्छे से अच्छे पीटर यह विज देखेंगे अच्छे स्केश पीटर यह काफी अच्छा लगा इसको भी अच्छा लगा इसको भी सुन लीजे यह भी voice काफी clear है और काफी अच्छा लगा हमें जो हम लोग इसे भी use कर सकते हैं देख लेते हैं और वो कोई voice यह जो हमें यह जो हमें यह जो वोईस है यह भी हमें काफी अच्छा लगा एक बार आप इसे सुनेगा और इसे सुनकर जहें कमेंट बाक पर जरूर लिखेगा कि यह एला का वोईस आपको कैसा लगा आप लेत बार, आप लेत बार तो दोस्तों यह भी काफी अच्छा लगा, श्माल गर्ल का वोईस है और काफी बहतरीं लगा रीट करने के मामले में और इंग्लिश यूखे का एक लाइस आपको दिखाना चाहूंगा लिए देखेंगे कि हम लोग फाइनली कौन सा वाइस यूज करने वाले हैं यह एक और रोजी का जो वाइस है यह भी हमें अच्छा लगा इसको भी सुना देते हैं आपको अच्छे से रीड करता है यह और काफी अच्छा भी लगता है इन्हें सुनने के लिए और रियल हुमेन वाइस है यह तो अब हम लोग जो है फाइनल हमारे जो फाइनल टीटियस है उसको आपको सुनाने जा रहे है जिसे हमने स्लेक्ट किया है तो आप लोगों को वो-वाइस कैसा लगा यह कर्मेंट बीच्छ में ज़रूर बताना थी फाइनल जो वाइस है जो अम लोगोंने से लिच्छ यह ह् सुनके आईए मैं यहीं आपका इंतिजार कर रहा हूँ फिर बात करते हैं आपको पता चल गया होगा कि यह जो वोईस है यह किसका वोईस है और किसका वोईस हम लोगों ने फाइनल सुना या फाइनल किया है आप लोगों ने दो बार इसे सुना है दो बार हमने आपको इसे सुना है तो इसका नाम है Will Happy जो काफी बहतरी इन तरीके से पढ़ता है काफी अच्छा लगा हमें इसका ओवर्वीव हम लोगों ने जो लिया दो दिन हम लोगों ने इसको यूज किया काफी बहतर तरीके से जो है यह चल रहा था तो अभी फिलहाल जो हम लोग इस वोइस को ही यूज करने वाले है एलिक्विंस के अल्टेनेटिव में तो आप लोग भी इस वोइस को जरूर से जरूर ट्राइ करें इस टेक्स को जो हम लोग ने आपको सुनाया है इस टेक्स को बार-बार सुनिए इसका प्रनॉमसेशन सुनिए काफी बहत जाएगा और बाइक करने का तरीका में आपको बता ही चुका हूँ आप वहां से उसको जो है बाइक कर सकते हो और काफी बहते ही तरीके से ये रीड भी करेगा तो आप ज़रूर विल हैपी को यूज करिए और कोशिश करिए एलुकिन्स के अल्टरनेटिव को यूज करने के लिए क्योंकि Android 11 में अगर मौडिफाइड चल भी गया लेकिन 12 में तो शाय जी चले और होप्स रखने से अच्छा अल्टरनेटिव होना ज़रूरी है कब कहा कि समय पर जो है अब करना क्योंकि काफी इंपोर्टनेट है काफी यूसफुल है यह टेक्स्टू स्पीच और काफी ही इंटरस्टिंग है तो मैं मिलता हूं किसी और इंटरस्टिंग वीडियो के साथ तब तक के लिए जैहिन और हाँ चैनल को ज़रू सस्क्राइब कर लेना क्योंकि यूनीक व